हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे। Show that diagonals of a parallelogram divide it into four triangles of equal area. इसका मतलब क्या है, पी क्यू आर एस हमें एक पैरेललोग्राम गिवन है और उसके हमने क्या करने हैं, डायगोनल्स ड्रॉ कर लेने हैं। मींस अपोजिट वर्टिसेस को ज्वाइन कर देना है, एस को क्यू से, आर को पी से। तो उसने कहा है कि जो हमारी चार ट्रायंगल्स बनेंगी यहाँ पे वन टू थ्री और फोर, उन चारों ट्रायंगल्स का क्या होता है, इक्वल एरिया होता है। ये हमने यहाँ पे शो आउट करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले लिखेंगे गिवन क्या है हमारा क्वेश्चन के अंदर। पी क्यू आर एस क्या है एक, P Q R S is a parallelogram. ये चीज हमें गिवन थी, हमने यहाँ पे राइट डाउन कर ली। उसके बाद हमने क्या करना है, टू प्रूव। टू प्रूव के अंदर क्या आ जाएगा, हमारी जो Triangle है, Triangle वन टू थ्री और फोर, मीन्स यहाँ पे लिखेंगे Triangle फर्स्ट जो है हमारी क्या है, ओ पी क्यू, इनका एरिया इक्वल प्रूव करना है। तो area of triangle O P Q equal to area of O S R equal O P S equal area of O Q R, O Q R means area of one two three four, चारों ट्रायंगल्स का एरिया हमने इक्वल प्रूव करना है यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं क्या करना है अब यहाँ पे। सबसे पहले बात करते हैं पी क्यू आर एस क्या है, एक पैरेललोग्राम है। P Q R S is a parallelogram. तो अगर P Q R S parallelogram है तो उसके डायगोनल्स क्या करते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, P Q R S is a parallelogram, so diagonals bisect. तो डायगोनल क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, मतलब आपस में एक दूसरे को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। इसका मतलब क्या हो जाएगा हमारा, OP इक्वल टू किसके हो जाएगा, OR के, और OQ is equal to किसके हो जाएगा, OS के। तो यहां से हम जो रिजल्ट बना है हमारा वो लिख देते हैं। OP is equal to किसके हो जाएगा, OR, and OS is equal to किसके हो जाएगा, OQ। ये चीज हमने लिख दी यहाँ पे। अब देखो इन Triangle पी क्यू एस, सबसे पहले लेके चलेंगे हम, Triangle लेके चले हैं पी क्यू एस, ये वाली Triangle, ये पूरी Triangle, ठीक है। इसके अंदर देखो OP क्या हो जाएगी, बाइसेक्ट कर रही है तो OP क्या है, एक मीडियन होगी हमारी इस Triangle की। तो यहाँ पे इन Triangle पी क्यू एस क्या हो जाएगा, OP is median. अब मीडियन का आपको पता है कि मीडियन क्या होती है, Triangle के एरिया को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, so area of triangle O P S is equal to क्या हो जाएगा, area of triangle O P Q. Equation number first clear हो गई है। अब देखो ये Triangle लेके चलेंगे, ये Triangle हमारी क्यू आर एस, अब लिखेंगे इन Triangle क्यू आर एस के अंदर यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा मीडियन जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी ओ आर, तो यहाँ पे लिख देंगे ओ आर is median. अब ओ आर मीडियन है तो area of three equal to किसके हो जाएगा, एरिया ऑफ टू के। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, so area of triangle O S R equal to किसके आ जाएगा, area of triangle O Q R के। इक्वेशन नंबर सेकंड, ये भी क्लियर हो गया आपको। अब यहाँ पे देखो मैं और क्या कर सकता हूँ, अगर मैं इस Triangle को और लेके चलूं साथ में पी क्यू आर ले लूं या फिर पी एस आर, मतलब इसको इसको इक्वल प्रूव कर दूं या इसको इसको भी इक्वल प्रूव कर दूं, तो चारों एरिया क्या हो जाएंगे हमारे, इक्वल हो जाएंगे। कोई भी Triangle ले लो जो आपका दिल करे, पी एस आर लेना चाहो तो वो ले सकते हैं और पी क्यू आर लेना चाहो तो वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, इन Triangle पी एस आर, मैंने पी एस आर ले ली यहाँ पे, तो ओ एस क्या हो जाएगा हमारा, ओ एस is median. अब ओ एस मीडियन हो गया तो ओ एस क्या करेगा, इस Triangle को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेगा, मतलब थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा फोर। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा area of triangle O P S is equal to क्या हो जाएगा, area of triangle O S R. Equation number third. देखो अब इसका इसका एरिया तो मैंने इक्वल प्रूव कर लिया था, इसका इसका भी इक्वल प्रूव कर दिया था और थ्री इक्वल टू फोर भी प्रूव कर दिया, तो इसका मतलब क्या हो गया, सारे के सारे एरिया क्या हो गए इक्वल। ध्यान से देखो फर्स्ट इक्वेशन में मैंने क्या किया है, O P S, O P S क्या है हमारी फोर, फोर इक्वल टू किसके प्रूव किया था, ओ पी क्यू के इक्वल टू वन के। सेकंड वाले में O S R, O S R क्या है हमारा थ्री, थ्री इक्वल किसके प्रूव कर दिया हमने, ओ क्यू आर मतलब टू के। और थर्ड इक्वेशन में क्या किया, ओ पी एस जो है हमारा फोर इक्वल टू थ्री के भी प्रूव कर दिया। ये तीन इक्वेशन बनाई है ना मैंने, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये इक्वेशन नंबर सेकंड, ये इक्वेशन नंबर थर्ड। तो अब देखो वन इक्वल टू फोर है तो यहाँ पे फोर इक्वल टू थ्री है तो वन इक्वल टू थ्री भी तो हुआ यहाँ से, हो गया क्लियर। थ्री इक्वल टू टू है और थ्री इक्वल टू फोर है तो टू इक्वल टू थ्री भी हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, इन सबसे मैं अगर ये तो मैंने रफली बताया है आपको, तो यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं हम from equation first second and third.
From first, second and third, area of triangle OPQ is equal to किसके हो जाएगा, area of triangle OSR equal to area of triangle OPS equal to area of triangle OQR। मतलब चारों का एरिया क्या हो जाएगा, इक्वल, और इसको लिख देंगे हैंस प्रूव। I hope आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल इजी वे था। आपको बस ये देखना है कि Triangle के अंदर मीडियन कौन सी है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देना और चारों का एरिया इक्वल प्रूव हो जाएगा। कोई डाउट अगर आपको लगे तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर क्या है, in the given figure ABC and ABD are two triangles on the same base AB। उसने क्या कहा है कि AB base के ऊपर एक तो ABC Triangle है और एक ABD Triangle है। एक मतलब बेस से ऊपर है, एक बेस से नीचे है। If line segment CD bisect by AB, अगर जो CD जो हमारा क्या है एक लाइन सेगमेंट है bisect by AB, AB के द्वारा बाइसेक्ट किया जाता है एट पॉइंट O। Bisect का मतलब क्या होता है, टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। Then show that area of ABC is equal to area of ABD। तो हमने ABC के एरिया को ABD के इक्वल प्रूव करना है। मींस ऊपर वाली जो Triangle बनी हुई है उसका एरिया नीचे वाली Triangle के एरिया के इक्वल प्रूव करना है। ठीक है, तो सबसे पहले लिखते हैं अपना गिवन क्या है। गिवन है हमें triangle ABC and triangle ABD are on same base AB, जो कि क्या है AB base के ऊपर दोनों की दोनों Triangle बनी हुई हैं। शो that क्या करना है या टू प्रूव क्या करना है हमने, area of triangle ABC is equal to area of triangle ABD, दोनों ट्रायंगल्स का एरिया हमने इक्वल प्रूव करना है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हमें गिवन क्या है। इन Triangle ADC, देखो यहाँ पे Triangle कौन सी ले ली, ADC, इसके अंदर OA क्या है हमारी मीडियन। अभी अभी बोला था उसने, यहाँ पे बताया है कि CD जो है बाइसेक्ट बाय AB, जो CD है AB के द्वारा बाइसेक्ट की जाती है, तो AB ये क्या बन गया हमारा OA, median बन गया यहाँ पे। तो यहाँ पे इन Triangle ADC, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा OA is median.
Clear है? अब ये मीडियन है तो ये वाला एरिया और ये वाला एरिया क्या होगा, इक्वल होगा। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, area of triangle O A D equal to होगा area of triangle O A C के। Clear, equation number first. Similar way से हम क्या करेंगे, इस तरफ Triangle ले लेंगे डी सी बी को, इसके अंदर ओ बी मीडियन हो जाएगी, तो ये एरिया और ये एरिया क्या हो जाएगा, इक्वल। तो यहाँ पे भी देखते हैं same, in triangle C D B O B is median. साथ में रीजन लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो, क्योंकि मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस में सभी में बताया है, तो आप रीजन यहाँ पे ऑटोमेटिकली लिख सकते हो। Median divide triangle in equal area, equal area, ये रीजन भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे in triangle C D B, O B अगर मीडियन है तो ये एरिया और ये एरिया क्या होगा, इक्वल होगा। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, area of triangle O D B equal किसके हो जाएगा, area of triangle O C B, equation number second. तो देखो अगर मैं इस एरिया इस एरिया को ऐड कर दूं, इसको और इसको ऐड कर दूं, तो जो भी हमें प्रूफ चाहिए वो बन जाएगा। तो मैं क्या कर लेता हूं यहाँ पे add equation first and second, first और सेकंड को क्या कर दो add, left hand side left hand side में ऐड हो जाएंगी, right hand side right hand side में ऐड हो जाएंगी। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, area of triangle O A D plus में area of triangle O D B is equal to area of triangle O A C plus में area of triangle O C B लिख दिया। अब देखो ओ ए डी और O D B, O A D और ओ डी बी क्या हो गया, ये पूरा एरिया हो गया किसका, ए बी डी का। तो इसको क्या लिख देंगे, area of triangle A B D is equal to O A C. देखो ओ ए सी ये वाला एरिया और ये वाला एरिया पूरा क्या बन जाएगा, ए बी सी का एरिया। तो area of triangle A B C, यही चीज तो हमने प्रूव करनी थी। देखो ऊपर hence prove, area of A B C A B D के इक्वल प्रूव कर दिया हमने, बिल्कुल इजी वे था। बस आपने करना क्या है इस पूरे की पूरी एक्सरसाइज में, सबसे पहले अपनी मीडियन देखो। अगर Triangle के एरिया की बात कर रहा है तो मीडियन क्या करती है, Triangle को दो इक्वल एरियाज में डिवाइड करती है, उसका यूज करते हुए हम अपना प्रूफ कर लेंगे। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट अगर लगे तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चों में। Thank you students for your love and support for this channel. Thanks.